हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की शुरू में बात करने वाले upcoming Bajaj Pulsar R S two hundred के बारे में। अब आपको पता है यार, नेक्स्ट जनरेशन आर एस का इंडियन मार्केट में काफ़ी दिनों से इंतज़ार किया जा रहा है, बट टिल now अभी तक इस बाइक को इंडियन मार्केट में नहीं लाया गया है। बट दोस्तों अब आर एस टू हंड्रेड बहुत जल्द आपको नई वाली इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी। इसमें आप लोगों को दोस्तों बहुत सारे जो चेंजेस है वो आपको मिलेंगे। क्या क्या चेंजेस मिलने वाले हैं, क्या कुछ नया होने वाला है, वो सारी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। I hope ये जो वीडियो है दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, डिटेल्स में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं आर एस टू हंड्रेड के बारे में। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में। प्राइस नहीं यार, पहले बात कर लेते हैं चेंजेस के बारे में कि कंपनी इसमें क्या क्या चेंजेस करने वाली है। दोस्तों इस बाइक में आपको सबसे पहला जो चेंज मिलेगा वो मिलेगा दोस्तों इस बाइक के लाइटिंग्स में। यार आपको पता है ज़माना हो गया कि आज तक बजाज वालों ने इस बाइक में एलईडी प्रोजेक्टर लाइट नहीं लाया। आप लोग जानते हैं कि भाई इंडियन मार्केट में इनकी N one sixty, P one fifty, N one fifty में एलईडी प्रोजेक्टर लाइट आ गई है, बट यार इनकी प्रीमियम बाइक जो कि आर एस है उसमें भी तक इन्होंने एलईडी प्रोजेक्टर लाइट नहीं लाया, जो कि कितना बड़ा माइनस पॉइंट आप खुद समझ सकते हैं। लेकिन आपको बता दूं जो नेक्स्ट जनरेशन आर एस आएगी उसमें आपको 110% प्रोजेक्टर लाइट मिलेगी। और आपको पता है दोस्तों आर एस में डुअल हेलोजन प्रोजेक्टर लाइट मिलती है, इसमें आपको डुअल एलईडी जो प्रोजेक्टर लाइट है वो आपको बाइक में मिलने वाली है। तो ये सबसे पहला जो अपडेट है दोस्तों आपको बाइक में मिलेगा, जो कि इस बाइक के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के डिज़ाइन एंड लुक में। अब ऑब्वियसली बात है डिज़ाइन एंड जो लुक है उसमें भी कंपनी को काम करना पड़ेगा। ऑब्वियसली बात है भाई काम करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर काम नहीं करे तो ये अब इंडियन मार्केट में नहीं चलेगी। और इनको अगर टक्कर देना है, किसको टक्कर देना है, आर एन फाइव को, तो इनको लुक में काम करना पड़ेगा। अब लुकिंग वाइज देखिए दोस्तों इसका जो फ्रंट डिज़ाइन है वो आपको थोड़ा नया मिलेगा, जो कि थोड़ा शार्प होने वाला है। एंड बाइक का जो साइड पैनल है वो भी कंपनी चेंज करेगी। अब वो तो आने के बाद पता चलेगा जो साइड पैनल है उसका डिज़ाइन एंड उसका जो लुक है वो कैसा होने वाला है, वो भी इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के स्पीडोमीटर में। हम कितने दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं कि इस बाइक का जो स्पीडोमीटर है उसमें चेंज करना चाहिए, लोगों को स्पीडोमीटर में फुली डिजिटल मीटर में लोगों को काम करना चाहिए, जो कि हम काफ़ी टाइम से बात कर रहे हैं, बट अभी तक कंपनी ने इस चीज़ में ध्यान नहीं दिया। लेकिन अब नेक्स्ट जनरेशन है तो उसमें इन लोगों को लाना ही पड़ेगा। तो अब आपको बाइक में जो स्पीडोमीटर है दोस्तों उसमें 110% आप लोगों को फुली डिजिटल मीटर मिल सकता है। इसमें आपको मोबाइल कनेक्टिविटी और स्पीडोमीटर में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और हो सकता है कंपनी राइडिंग मोड्स भी ऐड कर दे। दोस्तों बाइक में जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन में। अब आपको पता है दोस्तों जो सस्पेंशन है इसके अभी भी आपको टेलीस्कोपिक फॉक्स देखने को मिलते हैं। अब ऑब्वियस सी बात है भाई, जो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है और उतने ज़्यादा अच्छे सस्पेंशन नहीं होते, और इन्होंने अपनी एन एस में दे दिया भाई, एन एस वन सिक्सटी में दे दिया, बट इन्होंने अभी तक आर एस में नहीं दिया है। ये भी काफ़ी बड़ा माइनस पॉइंट है। तो आपको बताना चाहूँगा अब आर एस में आप लोगों को hundred and ten percent U S D fork जो सस्पेंशन है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट जो अपडेट होने वाला है इस बाइक में वो होने वाला है दोस्तों इस बाइक के टेल लाइट में। अब आपको पता है कि जो टेल लाइट का डिज़ाइन है आज भी कंपनी ने वैसा ही लाया है। देखिए अगर आप आर एस को देखें तो भैया आर एस इतने सालों में लगभग इस बाइक को आए ऑलमोस्ट दस साल हो चुके हैं, बट कंपनी ने ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन के अलावा कोई भी चेंज नहीं किया। तो आप सोच सकते हैं कि भाई क्या ही काम किया है। तो आपको बता दूं कि अब कंपनी यहाँ पे काम करेगी और इसमें आपको नया ग्राफिक एंड जो नया कलर ऑप्शन है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन टेल लाइट का जो डिज़ाइन है वो भी आपको यहाँ पे नया देखने को मिलेगा। तो ये भी एक जो अपडेट है बाइक में होने वाला है। दोस्तों इस बाइक का जो नेक्स्ट नेक्स्ट अपडेट है वो है दोस्तों इस बाइक के इंजन में। अब इंजन हालांकि मुझे पहले बताना था, मैं लास्ट में बता रहा हूँ, उसके लिए सॉरी। इंजन में क्या चेंज होगा, देखिए इंजन इसका ऑलरेडी काफ़ी अच्छा है, इंजन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट इंजन में कुछ चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत है। सबसे पहले इस बाइक में आपको बता दूं दोस्तों जो स्लीपर क्लच है वो कंपनी यहाँ पे ऐड करने वाली है। जी हंड्रेड एंड टेन परसेंट अब आपको बाइक में जो स्लीपर क्लच है वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि इस बाइक के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। इस बाइक का जो नेक्स्ट अपडेट होगा दोस्तों, स्लीपर क्लच के अलावा बाइक में आपको जो किक शिफ्टर है वो भी कंपनी इस बाइक में लाने वाली है। और किक शिफ्टर के बाद इस बाइक में आप लोगों को फाइनली राइड बाय जो वायर है वो भी कंपनी ऑफर कर सकती है, वो भी इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। दोस्तों इसका जो नेक्स्ट अपडेट होने वाला है, बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं, वो है ब्रेकिंग को लेकर। ब्रेकिंग में देखिए ऐसा कि अभी भी बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस मिलता है, बाद में भी आपको बाइक में डुअल चैनल एबीएस ही मिलेगा। बट कंपनी चेंज क्या करेगी, कंपनी चेंज यहाँ पे ये करने वाली है कि इस बाइक में अब आप लोगों को फ्रंट में 320 mm की प्लेट मिलेगी, जो कि अभी 300 mm की मिलती है। और इसमें दोस्तों आप लोगों को फ्रंट में फोर पिस्टन कैलिपर मिलेगा, जो कि अभी टू पिस्टन कैलिपर मिलता है। तो ये भी जो चेंज है वो आपको बाइक में मिलने वाले हैं। बाकी बात करें दोस्तों लॉन्च डेट के बारे में, तो फिलहाल अभी बाइक तो लॉन्च नहीं होगी, ये नेक्स्ट ईयर ही आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी। और प्राइस मान के चलिए मिनिमम पाँच से सात हज़ार पहले बढ़ सकता है, उसके बाद देखते हैं आने के बाद कितना ज़्यादा बढ़ रहा है। बाकी कौन कौन आर एस का वेट कर रहा है कमेंट करके जरूर बताना। सो उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी, उन्हें अच्छी लगी लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।